जो कागस दिया गया कि अब ये ताजिया यहां दुबारा नहीं रखी जाएगी तो इसे सब परेसान है लेकिन ये गल्ती किसकी है ये भी तो हमें जानना और समझना चाहिए कि पिछले मर्तबा 11 महरम को जो है प्रेस कांफरेंस लेके क्या क्या अनाप सनाप बगा गया जो कर कोड़ों रूपिया जो है दीन के अंदर खर्चों करने वाले मोहतरम आरिफ मौलाना साथ के उपर जो इल्जामात लगाए गए मैं उसकी मुझमत करता हूं और उसी के साथ-साथ मेरे साथ इस बात पर जो सामने जो किया गया है जो गलीज हरकत की गई उसकी जो लोग क्यों जो इसी की तकलिव दे बात और शिया असनाश्य तरस्ट जो है उस कानफ़रंस के बाद सुन्य ताजिय कमिटी को बार बार फोन की किके आप लोग आई और अपनी-पनी ताजिय के लेकर जाएं मगर सुन्नी ताजिय कमिटी के जुम्मे रहान उन लोगों से उन हमाँ वक्त कोसा रहती है ये कोशिस में रहती है कि हर ताजियदार क्या ताजियदारी के लिए कोई बेतर अमल पहस किया जाए लेकिन एक सामने हमारे जो है एक मुझालिफ बाइटी भी खड़ी हो गई जो पाइटी ही कहना साध बेतर लगेगा क्योंकि ये पाइटी ही लोगों के जैसे ही बाते होती है पुर्बान एमद असरफी साहफ किसी बात के लिए आगे जाते है तो उनकी मुखालफत में वो दूसरे अमल करते हैं तो ये एक पाइटी जे एक सियासी पाइटी जो तरीका इक्तियार करती है और शहर ताजिया कमेटी घहर जानिपदार है कोई सियासी पाइटी नहीं है बलके ये हुसेनी और ताजियादारों की एक कमेटी है और ये हमें सब वही काम करते रही है तो आज हमें ये बात करback करना था कि एक सक्सों की गल्ती उसके गलीज हरकत की वज़े से तमाम ताजियदर परिसान है मैं ये देख रहा हूँ कि आज तमाम लोगों के चेहरे पर एक सुकन एक परिसानी है वो इसलिए कि जब ताजिया लाने के लिए स्रिया कप्रस्तान पहुँचे तो वहां से उन लोगों को जो पंफलेट डिया गया या जो कागस दिया गया कि अब ये ताजिया यहां दुबारा नहीं रखी जाएगी तो इससे सब परिसान है लेकिन ये गल्ती किसकी है ये भी तो हमें जानना और समझना चाहिए कि पिछले मर्तबा 11 मुहर्म को जो है प्रेस कांफरेंस लेके क्या क्या नापसना बगा गया जो करोड़ो रूपिया जो है दीन के अंदर खर्चो करने वाले मुहतरम आरिफ मौलाना साहब के उपर जो इल्जामात लगाए गए मैं उसकी मुझमत करता हूँ और उन पर इल्जामात लगाए गए कि वो जो है पैसे खाते है आप तमाम लोग इस बात के शाहिद है कि अगर वहाँ ताजिया रखी जाती है तो 100 रूपिया उसका किराया जो के 27 पैसा और 27 पैसे की एहमियत किसी के पास कुछ भी नहीं है तो मैं मुझमत करता हूँ और उसी के साथ साथ मेरे साथ इस बात पर जो सामने जो किया गया है जो गलीज हरकत की गई है उसकी जो लोग भी मुझमत करते हैं वो अपना हाथ उठाए अल्हम्दुलिल्ला मुला कुल वसी खत्म रसूल सवरे बतूल पिदर हसनाईन हज़त अली करम ल्ला वजूल करीम का हिसान आजीम है कि यहां तमाम ताज्यदार गलत के मुझमत करने वाले है गलत के साथ रहने वाले नहीं है लेकिन बाद ऐसे भी चेहरे नजर आते है जो के यहां पर हमारे साथ मुझमत के लिए भी है और बाद में उनके साथ भी हो यह मुनाफकत नहीं अच्छी है यह हम हुसैनियों का काम नहीं है तो ऐसा कुछ भी नहों और तमाम लोग एक साथ खड़े रहे और जो आज तकलीफ है उसके तकलीफ को खटम करने के लिए तमाम लोग एक साथ मिहनत करेंगे अब माँ आगे जो है साल भर से जो कारकरदगी शेर ताजिया कमेटी ने दिये तो शेर ताजिया कमेटी के जनरल सिक्रेटरी कुर्बान एहमाद गुलाम रसुल सहाब को महावाद दूँआ के वो जो साल भर में जो भी शेर ताजिया कमेटी ने जो कुछ भी काम किया है वो आप लोगों के सामने रखे और अगर वो काम बेतर ना लगे तो आप उसका जवाब दे सकते हैं और हम गलतिया करते हैं तो आप लोग उसको सुधारने की कुवत रखते हैं मैं जनाब कुर्बान एमद गुलाम रसुल साथ को कहूंगा कि हुआ है और शेर ताजिया कमेटी की कारकरदगी पेस करें और शेर ताजिया कमेटी के सरपरस्त और ताजिया कमेटी के तमाम इंबरान और हमारे ताज्येदार भाई गुजिस्ता बरस ग्यारा तारिक को जो प्रेस कांफरेंस की गई वो हम ताज्येदारों के लिए बड़ी तकलीब दे पाथ और शिया अस्री टरस्ट जो है उस कांफरेंस के बाद सुनी ताज्येदार कमीटी को बार बार फोन की कि कि आप लोग आएं और अपनी अपनी ताज्येदार लेकर जाएं मगर सुनी ताज्येदार कमीटी के जुमेदारान उन लोगों से उन लोगों के पास नहीं गए और उसके बाद में उसके सुननी ताजिया कमीटी का जनरल सेक्रेटर को बुलाए कि आपने जो जो कांफरेंस की है कि या अशना अश्री जमाज जो है ताजिया रखने का पैसा लेती है तो वो उन लोगों से मुलाकात भी नहीं किये उन लोगों की बाद का जवाब भी नहीं दिये उसका नतीज़ा यह है कि पंप्लेट के सगल में हम लोगों के पास लिए हम लोग गुजिस्ता एक या देड़ मैने से शहर ताजिया कमीटी के जाविद भाई अयोब अश्रपी मुन्तजी मासी और सरपरस्त सपीक राना साथ इस मामलाद में टरस्ट से राप्ते में है बादचीत चालू है हम लोगों ने आरिप मौलाने से भी बादचीत की मगर अभी तक तो हम लोगों की कोसिश चालू है इंशालला दौा कीजिये कि वो लोग हमारी गुजारिस को मान लें क्योंकि हाला बहुत खराब कर दीजिए यह ज़से लगता है कि यह ताजियादारी के हमायती नहीं यह ताजियादारों के दुसमन है अब सहर ताजिया कमीटी जो है ताजिया घर के नाम पे जो पिछले साल जो ताजिया कुण और हुसैनी सागर के नाम से जो बजट हमारा 40 लाग रुपिय का पास हुआ तो जगे लही मिलने की बुनियाद पर वो बजट हमारा लेप्स हो गया और सफीक राना साहब की कोसिसों से ग्यारा हजार कालवनी के पास में बिस्मिल्ला साह अश्रफी के पास जो जगे है उसकी शहर दाजिया कमीनी ने मांग की है यह हमारी कोसिस चालू है उसका प्रोसीजर आगे बढ़ रहा और अभी जो एक पेचीदा मसला है उस पे गुजिस्ता ईद बाद से अभी जो ईद बान काम चल रहा था तो उसके लिए भी शहर ताजिया कमीटी जो है वो कोसिस किये और वो काम अभी तोर हुआ दिये आगे उसका भी जयने वो ताजिया डुबाना वो रास्ता भी बंद हो जाएगा बिकंशा जाने का रास्ता बंद हो जाएगा मुकतार अश्रफ सेयद सर पास्ता बंद हो जाएगा उसके लिए हम लोग उस्ता दो से देड़ मैने से हम लोग जो है कोसिस कर रहे हैं कि वहाँ पर बान काम ना हो और बहुत से ताजियेदार ऐसे हैं जो हम लोगों से भी राप्ते में और उधर भी जाते हैं तो मेरी ताजियेदारों से गुजारि सिर्फ वाटस अप, फेस्बूक, अकबार बाजी करने वालों के साथ में ना रहें मेरी आप लोगों से मुधवाना गुजारिश हैं यह आप लोगों का नुकसान करने वाले लोगा याद रखें और यह अभी तक नुकसान करते ही आएगा जहां शेहर ताजिये कमिटी सान पसाना एक दूसरे से एक जुट होके मसनरी से बाच्छीत करती है, काम को आगे बढ़ाती है, वहाँ पर अर्थड़ा डाला जाता है पिछले साल भी जो लॉगडाउन का पिरियड हुआ, जो भी आदा किलोमीटर, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर का जो जुलूस निकला, वो शेहर ताजिये कमिटी की कोशिस थी यह तो सुन्नी ताजिये कमिटी जो है, वो माल ली थी कि हम जगे पे ताजिये को ठंडा करेंगे, और हम हमारे घर में ही रखेंगे मगर पुलिस से बातचीत करके 9 महरम को साड़े 9 बजे रात तक के शहर ताजिय कमेटी पुलिस डिपार्मेंट से बातचीत करती है तो आप लोग समझें कि आप लोगों का काम आप लोगों के लिए कोसित जो है शहर ताजिय कमेटी के लावा कोई कमेटी नहीं करती ये खालिस अकबार भाजी वाटसब भाजी और फेस्बुक भाजी करते अब फोटु खिचा और वाइरल करो फोटु खिचा वाइरल करो काम जो है शहर थाजिय कमेटी के लोग उस एरिये में मुबस्र आसिर हुए और दूसरे बहुत से हमारे मकबूल भाई हुए अनुवर भाई हुए ये कोशिस करते हैं सब एक लैंड मनाते और पूरी मैनत सुबह साथ बेसे लेके दस बेतक करते और उनके सदर आते फोटु ख कुछ को कहना है कि आप लोग शहर ताजिय कमेटी के साथ रहें बस इतना बोलकर मेरी बात खर्क्म करते हैं